जय श्री राम मित्रों। Dictation स्टार्ट। वर्तमान माध्यस्थम आवेदन 2004 के माध्यस्थम और सुलह अधिनियम कोष्ठक संक्षेप में 2004 का अधिनियम कोष्ठक की धाराओं 14 और 15 सहपठित धारा 11 कोष्ठक 6 कोष्ठक के अधीन फाइल किया गया है। विराम। फेरा चेंज। आवेदक कॉमा जो सामान्य रूप से ठेकेदार है कॉमा को रायगढ़ और राजगढ़ के मध्य शेड और डिपो में स्टोन ब्लास्ट पीसने वाली स्टैकिंग मशीन की आपूर्ति और भंडारण के लिए संविदा प्रदान की गई थी। विराम। इस संविदा के आधार पर आवेदक और प्रत्यर्थियों के मध्य तारीख 15 जुलाई कॉमा 2014 को करार निष्पादित किया गया था। विराम। इस संविदा का मूल्य सत्यासी लाख पैंतीस हज़ार नौ सौ बावन रुपये था और संविदा की अवधि वर्षा के मौसम को सम्मिलित करते हुए अठारह माह थी। विराम। पैरा चेंज। संविदा के निष्पादन के अनुक्रम के दौरान पक्षों के मध्य कुछ विवाद उत्पन्न हो गए। विराम। पक्षों की तरफ से यह कहा गया है कि आवेदक ने आरंभिकतः भारतीय संविदा अधिनियम की धारा तिरपन का अवलंब लेते हुए संविदा को समाप्त कर दिया और प्रत्यर्थियों से यह अनुरोध किया कि वे उसके द्वारा जमा की गई प्रतिभूति जमा और बैंक प्रत्याभूतियों को निर्मुक्त कर दें और साथ ही उस आपूर्ति के बाबत संदाय को भी निर्मुक्त किए जाने का अनुरोध किया कॉमा जो उसने प्रत्यर्थियों को पहले ही कर दी थी विराम। तत्पश्चात कॉमा यह कहा गया कि प्रत्यर्थियों ने तारीख 12 जुलाई कॉमा 2004 को कार्य की समाप्ति के लिए सात दिनों की एक सूचना और तारीख 17 जुलाई कॉमा 2014 को पुनः 48 घंटों की सूचना जारी की और अंततः 13 दिसंबर कॉमा 2014 को संविदा को समाप्त कर दिया और आवेदक द्वारा जमा की गई प्रतिभूति जमा और कार्यनिर्वहन की प्रत्याभूति का समपहरण कर लिया विराम। पैरा चेंज। तत्पश्चात कॉमा प्रत्यर्थियों के प्रबंध तंत्र जो दक्षिण पूर्व केंद्रीय रेलवे है कॉमा ने तारीख 25 जुलाई कॉमा 2014 को माध्यस्थम अधिकरण का गठन किया और माध्यस्थम कार्यवाही आरंभ हो गई विराम।
आवेदक ने तारीख 19 अप्रैल कॉमा 2014 को अपना दावा कथन प्रस्तुत किया विराम। तत्पश्चात किन्हीं कारणों माध्यस्थम कार्यवाही में प्रभावी रूप से सुनवाई आयोजित नहीं कराई जा सकी और मामला स्थगित होता रहा विराम। इस दौरान अनेक पीठासीन मध्यस्थ या माध्यस्थम अधिकरण के सदस्य या तो सेवानिवृत्त हो गए या स्थानांतरित कर दिए गए और इसके पश्चात उनके स्थान पर नए पीठासीन मध्यस्थ और माध्यस्थम अधिकरण के सदस्य नियुक्त किए जाते रहे विराम। चूँकि माध्यस्थम कार्रवाई के प्रभावी रूप से अग्रसरण और समाप्ति में अत्यधिक विलंब हो चुका था कॉमा इसलिए आवेदक ने उन्नीस सौ छियानवे के अधिनियम की धारा चौदह और पंद्रह सपठित धारा ग्यारह कोष्टक छः कोष्टक के अधीन वर्तमान आवेदन उच्च न्यायालय द्वारा मध्यस्थ की नियुक्ति के प्रयोजनार्थ फाइल किया विराम। पैरा चेंज। उक्त अनुरोध किए जाने के पीछे शुद्धतः आधार यह है कि प्रत्यर्थियों द्वारा नियुक्त माध्यस्थम अधिकरण युक्तिसंगत अवधि के भीतर प्रभावी परिणाम देने के समर्थ नहीं हो सका और सम्यक अनुक्रम में सारभूत अवधि व्यतीत हो चुकी है विराम। द्वितीय आधार यह है कि माध्यस्थम अधिकरण के पीठासीन मध्यस्थ और सदस्य प्रत्यर्थी स्थापन के अधिकारी होने के कारण पूर्वाग्रह से ग्रसित रहते हैं और इसलिए उच्च न्यायालय द्वारा मध्यस्थ नियुक्त किया जाए विराम। स्टॉप। धन्यवाद।